Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग सीडीपी का प्रैक्टिस सेट ट्वेल्व कंप्लीट करेंगे, जिसमें से हम लोग थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, जो सीटेट पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और आप लोग कमेंट करके बताना इसमें से कितने क्वेश्चन आपको आ रहे थे, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है कि, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य यह होता है कि संपूर्ण व्यवस्था फेल हुई है, संपूर्ण व्यवस्था फेल हुई है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, अग्र शिक्षण की तकनीक अपनाकर, परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर। तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाले जो परिवर्तन हो सकता है वह हो सकता है बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर। उसके बाद क्वेश्चन है यहाँ पे, बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना, श्याम पट्ट पर चित्र बनाना और वर्णन करना, बीज की वृद्धि के चित्र दिखाना, विस्तृत व्याख्या करना। तो इस क्वेश्चन में जो पूछा गया है कि बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है, तो वह हो जाएगी विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन मतलब इसलिए दिया गया, मतलब इसमें ये पूछा जा, बताया जा रहा है कि जो चीज़ें होती हैं बच्चों को प्रैक्टिकल रूप से ज़्यादा करवाई जानी चाहिए। बच्चे जो है प्रैक्टिकल रूप से ज़्यादा चीज़ें सीखते हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है यही बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन है यहाँ पे, समावेशी शिक्षा कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है, दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रिया को बढ़ावा देती है, तथ्यों की शिक्षा से संबंधित है, हाशिए पर स्थित वर्गों से शिक्षकों को सम्मिलित करने से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा जो समावेशी शिक्षा है कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। मतलब कक्षा में जो विविधता, मतलब जो अलग अलग पृष्ठभूमि से बच्चे आते हैं उसको एक मतलब अच्छी युक्ति के रूप में यूज किया जाता है कि अलग अलग चीज़ें जो है बच्चे सीखेंगे एक दूसरे से। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, किस प्रकार के प्रश्नों को वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की श्रेणी में रखा जाता है? तो सभी को मालूम होगा जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं सत्य या असत्य वाले, सत्य या असत्य वाले। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है? केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित अनुदेश, ये गलत हो जाएगा ऑप्शन। कहीं पे भी केवल मिल जाए किसी भी ऑप्शन में तो वो ऑप्शन हमेशा ही गलत हो जाएगा, या फिर याद करने की बात मिल जाए तो वो ऑप्शन हमेशा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। बार बार ली जाने वाली परीक्षाएँ, ये भी ऑप्शन गलत है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है, तो इसका आंसर हो जाएगा समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन। समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन। अब सेवन नंबर क्वेश्चन है, एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं। वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र की में चिंतित, मतलब प्रश्न पत्र के बारे में चिंतित है, वो ऐसा क्यों चिंतित है, मतलब किस वजह से? संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने की वजह से, प्रश्नों के प्रकार से, विश्वसनीयता से, या फिर वैधता से। तो इसका आंसर हो जाएगा संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने से। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, विवेचनात्मक विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि जो विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र उसमें यह विश्वास किया जाता है कि शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्ष लाभ महत्वपूर्ण होते हैं। शिक्षार्थियों के जो अनुभव और जो प्रत्यक्ष लाभ है वह महत्वपूर्ण होते हैं। अब यहाँ पे नाइन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं। किसी भी कीमत पर विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए। विद्यालय बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है। आकलन बहुत किफ़ायती मितव्ययी होना चाहिए। तो यहाँ पर जो नाइन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, अब इसमें यह पूछा जा रहा है कि विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं।
अब क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, शिक्षार्थी वैयक्तिक भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को क्या करना चाहिए? सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए, कठोर अनुशासन सुनिश्चित करना चाहिए, परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए, अधिगम की एक समान गति पर बल देना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? सभी की विकास दर समान नहीं होती है, विकास हमेशा रेखीय होता है, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, विकास की सभी प्रक्रियाएँ अंतर संबंधित नहीं है। तो ये तीनों ऑप्शन जो दिए गए हैं ये तीनों ही गलत दिए गए हैं, क्योंकि विकास हमेशा रेखीय नहीं होता है और विकास हमेशा निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास की सभी प्रक्रियाएँ एक दूसरे से संबंधित होती हैं। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन गलत दिए गए हैं, जबकि ए वाला ऑप्शन है कि सभी की विकास की दर समान नहीं होती है। सभी की विकास की दर क्या है? समान नहीं होती है। किसी की गति तेज होती है, किसी की धीमे होती है, कोई जल्दी बोलना सीख जाता है, कोई धीमे बोलना सीखता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट दिया गया है। अब क्वेश्चन पूछा गया आपसे, मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है जो हैं शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही दिया गया है कि मानव विकास को शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक रूप में विभाजित किया जाता है। अब यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, एक शिक्षिका पाठ्य वस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम आधारित है। अधिगम के शास्त्रीय अनुबंधन पर, पुनर्बलन के सिद्धांत पर, अधिगम के सक्रिय अनुबंधन पर या फिर ज्ञान के निर्माण पर। तो यह उपागम आधारित है ज्ञान के निर्माण पर, बच्चों के अपने ज्ञान के निर्माण पर यह आधारित है। अब क्वेश्चन दिया गया है, जब बच्चे की दादी उसे उसकी माँ की गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है। बच्चा किसके कारण रोता है? तो बच्चा उस समय जो रोता है वह संवेगात्मक दुश्चिंता की वजह से रोने लगता है।
अब आपसे प्रश्न पूछा गया है, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है। शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है सामाजिक वातावरण में अनुकूल और समायोजन, सामाजिक वातावरण में अनुकूल और समायोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, यह दर्शाता है, यह दर्शाता है लैंगिक पूर्वाग्रह को, लैंगिक पूर्वाग्रह को। वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? तो वाइगोत्स्की सबसे ज़्यादा जो महत्व देते हैं सामाजिक अंतःक्रिया पर, सामाजिक अंतःक्रिया पर। उसके बाद एटीन नंबर क्वेश्चन है, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह किससे प्रभावित है? कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से। तो इसका आंसर हो जाएगा कि वह गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से प्रभावित है, क्योंकि गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार बुद्धि का जो स्वरूप होता है वह एकांकी न होकर बहुप्रकारी होता है, और गार्डनर ने आठ प्रकार की बुद्धियाँ बताई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, एक शिक्षिका अपने आप में कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएँ और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम सिद्धांत पर आधारित है। यह उपागम जो है वह आधारित है सक्रिय भागीदारिता के सिद्धांत पर, सक्रिय भागीदारिता के सिद्धांत पर। अब क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? बैठने की उचित व्यवस्था, शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की प्रकृति, विषय वस्तु में रहस्य। तो इसका आंसर हो जाएगा विषय वस्तु में रहस्य, क्योंकि एक शिक्षक को जब अपने सब्जेक्ट की जितनी ज़्यादा नॉलेज होगी वह उसको उतनी अच्छी तरीके से पढ़ा पाएगा और बच्चों को समझा पाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। तो कोहलबर्ग के अनुसार जो शिक्षक है बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल कर कर, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। उसके बाद क्वेश्चन है, छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे जिससे कि वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल भी सीख सकें, पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल भी सीख सकें। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, जब एक निर्योग्य बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? बच्चे की निर्योग्यता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए, उसे अन्य विद्यार्थियों से अलग रखना चाहिए, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे को माता-पिता के साथ चर्चा करना चाहिए, बच्चे के माता-पिता से चर्चा करनी चाहिए, प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब यहाँ पे 24 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियगामक संवेदी प्रेरक अवस्था किसके साथ संबंधित है? अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण से। तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन दिया गया यही ऑप्शन बिल्कुल सही दिया गया है कि जो इंद्रियगामक अवस्था है वह अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण से संबंधित है। मानव व्यक्तित्व परिणाम है, मानव व्यक्तित्व परिणाम है आनुवांशिकता और क्रिया का, आनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का। उसके बाद क्वेश्चन है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीकों से सीखते हैं। सभी बच्चों की क्या विकास दर अलग-अलग होती है और सभी बच्चे जो होते हैं अलग-अलग दर अलग-अलग स्पीड से सीखते हैं।
उसके बाद क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? तो समस्या समाधान की जो वैज्ञानिक पद्धति उसका पहला चरण है समस्या के प्रति जागरूकता, समस्या के प्रति जागरूकता। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? सीखने का क्षेत्र कौन सा इनमें से? वह है भावात्मक क्षेत्र, भावात्मक क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, जब बच्चा कार्य करते हुए ऊबने लगता है तो यह इस बात का संकेत है कि, यह इस बात का संकेत है कि संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार-बार हो रहा है। अब यहाँ पे थर्टी नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां की ओर संकेत करती हैं। तो शिक्षार्थियों की जो त्रुटियां हैं वह संकेत करती हैं कि बच्चे कैसे सीखते हैं चीज़ों को। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।